नमस्कार, AB Star News देख रहे हैं आप और मैं हूं आपके साथ सोहन सिंह। अंग्रेजों के जमाने का एक कानून जिसे लागू हुए एक सौ बावन साल हो चुके हैं। आखिर ऐसा क्या हुआ कि अंग्रेज तो चले गए, उसके बाद कई प्रधानमंत्री भी बदले, लेकिन अगर कुछ नहीं बदला तो वो ये कानून। जी हां, हम बात कर रहे हैं राजद्रोह कानून की, जिसे लेकर सुप्रीम कोर्ट ने सख्त लहजे में सवाल पूछा था कि आखिर इस राजद्रोह कानून में बदलाव क्यों नहीं किया जा रहा है, इसमें बदलाव की क्या जरूरत नहीं है। शुरुआत में केंद्र सरकार ने इस कानून को जस का तस बनाए रखने की बात की थी, लेकिन उसके बाद सुप्रीम कोर्ट में केंद्र सरकार ने यह कहा कि वो भी इस कानून में बदलाव चाहती है, जिसके बाद अब सुप्रीम कोर्ट ने एक बड़ा फैसला सुनाया है, उसके बारे में भी बात करेंगे। लेकिन इस पूरे मामले को लेकर के विपक्ष के भी अपने तर्क हैं, सरकार के भी अपने तर्क हैं और सुप्रीम कोर्ट सख्त भी नजर आ रहा है। केंद्र सरकार बदलाव की बात तो कर रही है, लेकिन विपक्ष सवाल पूछ रहा है कि आखिर ये बदलाव कब तक होंगे। दरअसल जो ये कानून है इसे साल 1870 में लाया गया था और जब ये कानून बना था उस वक्त इस कानून को अमल में लाने का सिर्फ एक मकसद था। वो एक मकसद ये था कि जो अंग्रेजी हुकूमत के खिलाफ स्वतंत्रता संग्राम चल रहा है, जो अंग्रेजी हुकूमत के खिलाफ आवाज उस वक्त उठाई जा रही थी, उस आवाज को किस तरह से दबाना है और जिन लोगों ने आवाज उठाई थी उन लोगों के खिलाफ राजद्रोह का केस दर्ज कर दिया गया था। इसके अलावा आंकड़े क्या कहते हैं, इसमें बदलाव की जरूरत क्यों महसूस हुई, यह भी अपने आप में बड़ा सवाल है। आपको हम आंकड़ों के बारे में भी बताएंगे। 2015 से लेकर के 2020 तक जो आंकड़े सामने आए उनमें कितने सही थे, कितने गलत थे, यह भी आपको बताएंगे। साथ ही साथ राजद्रोह कानून है क्या, आजादी के बाद पहला केस कब दर्ज किया गया, तमाम जानकारी आपको देंगे। लेकिन उससे पहले एक नजर बड़ी खबर पर डाल लेते हैं। जो इस वक्त की बड़ी खबर सामने आ रही है वो ये कि सुप्रीम कोर्ट ने राजद्रोह कानून पर रोक लगा दी है। तो इस वक्त की बड़ी खबर, राजद्रोह कानून पर सुप्रीम कोर्ट ने रोक लगा दी है। बड़ी खबर हम आपको बता रहे हैं, पुनर्विचार तक दर्ज नहीं किए जाएंगे नए केस, यानी कि अब नए केस दर्ज नहीं किए जाएंगे जब तक पुनर्विचार नहीं किया जा सकता। 124 ए के तहत राज्य और केंद्र केस दर्ज नहीं कर पाएंगे। लंबित मामलों पर यथास्थिति बनाए रखें, यानी कि जो मामले लंबित हैं उन पर जैसे स्थिति है वैसे ही बनाए रखें, ये सुप्रीम कोर्ट ने कहा है। राजद्रोह के आरोप में बंद आरोपी को जो आरोपी हैं वो दाखिल जमानत याचिका, जमानत अर्जी दाखिल कोर्ट में कर सकेंगे। इसके अलावा जुलाई के तीसरे हफ़्ते में इस पूरे मामले की सुनवाई होगी, यानी कि अब आग, आगे जो है वो मामला जुलाई के तीसरे हफ़्ते में सुना जाएगा। यानी कि अब बड़ी खबर जो ये आ रही है, राजद्रोह कानून पर सुप्रीम कोर्ट ने रोक लगा दी है। बड़ी खबर हम आपको बता रहे हैं, राजद्रोह कानून पर सुप्रीम कोर्ट ने रोक लगा दी है। सुप्रीम कोर्ट में एक बार फिर से राजद्रोह कानून की संवैधानिक वैधता को लेकर सुनवाई हुई। Chief justice N V Ramana, justice Kohli समेत तीन जजों की बेंच ने इस पूरे मामले को लेकर के सुनवाई की, जिसके बाद ये बड़ी खबर सामने आ रही है कि राजद्रोह कानून पर सुप्रीम कोर्ट ने रोक लगा दी है। साफ़ तौर पर कहा है कि जो लंबित मामले हैं उनमें यथास्थिति को आप बनाए रखिए और इसमें जब तक पुनर्विचार नहीं हो सक हो जाता है, जब तक पुनर्विचार नहीं करती है, जब तक बदलाव को लेकर के कोई नई बात निकलकर सामने नहीं आती है, तब तक आप इस पूरे मामले को लेकर केस दर्ज नहीं कर सकेंगे। तो ये बड़ी खबर सामने आ रही है, राजद्रोह कानून को लेकर सुप्रीम कोर्ट ने फ़िलहाल इस पर रोक लगा दी है। यानी कि राजद्रोह कानून के तहत अब राज्य और केंद्र सरकारें केस दर्ज नहीं कर पाएँगी। सुप्रीम कोर्ट में जब सुनवाई हुई, इस दौरान क्या कुछ कहा गया वो भी हम आपको बताएँगे। पुनर्विचार तक जो बड़ी खबर ये सामने आ रही है वो ये कि पुनर्विचार जब तक नहीं हो जाता है तब तक इस पूरे मामले को लेकर केस दर्ज नहीं किए जा सकेंगे। कोर्ट ने साफ़ तौर पर कहा है कि केंद्र इस बाबत राज्यों को निर्देशिका जारी करेगा और कोर्ट ने कहा है कि जिनके खिलाफ राजद्रोह के मुकदमे चल रहे हैं और वो इसी आरोप में जेल में बंद हैं, वो जमानत के लिए समुचित अदालतों में अर्जी दाखिल कर सकते हैं। आपको बता दें कि राजद्रोह कानून गैर जमानती अपराध की श्रेणी में इसे रखा गया है, लेकिन अब कोर्ट ने कहा है कि वो जमानत के लिए अर्जी दाखिल कर सकते हैं। पूरे मामले को लेकर जुलाई के तीसरे हफ़्ते में सुनवाई होनी है। राजद्रोह कानून की संवैधानिक वैधता को चुनौती देने के मामले पर बुधवार को सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई हुई। इस दौरान केंद्र सरकार का पक्ष रखते हुए सॉलिसिटर जनरल तुषार मेहता ने कोर्ट को बताया कि हमने राज्य सरकारों को जारी किए जाने वाले निर्देश का मसौदा तैयार कर लिया है। उसके मुताबिक राज्य सरकारों को स्पष्ट निर्देश होगा कि बिना एसपी या उससे ऊँचे स्तर के अधिकारी की मंजूरी के राजद्रोह की धाराओं में एफआईआर दर्ज नहीं की जाएगी। इस दलील के साथ सॉलिसिटर जनरल ने कहा था कि इस कानून पर फ़िलहाल के लिए रोक न लगाई जाए। सॉलिसिटर जनरल ने कोर्ट को यह भी बताया कि पुलिस अधिकारी राजद्रोह के प्रावधानों के तहत एफआईआर दर्ज करने के समर्थन में पर्याप्त कारण भी बताएँगे। उन्होंने कहा कि कानून पर पुनर्विचार तक वैकल्पिक उपाय संभव हैं, यानी कि कोई वैकल्पिक रास्ता निकाल लिया जाए, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने इस दलील को नहीं माना, साफ तौर पर कहा कि फिलहाल के लिए इस पर रोक लगा दी जाती है, जब तक पुनर्विचार नहीं किया जाता पूरे मामले को लेकर तब तक इस राजद्रोह की धाराओं में केस दर्ज नहीं किया जा सकता है, यानी कि 124 एक के तहत केस दर्ज नहीं कर, किए जा सकते हैं। केंद्र या फिर राज्य कोई भी राजद्रोह के तहत केस दर्ज नहीं कर पाएगा। साफ तौर पर कानून के दुरुपयोग की बात भी इस दौरान निकलकर सामने आई। इन तमाम दलीलों को सुनने के बाद कोर्ट ने राजद्रोह कानून के इस्तेमाल पर रोक लगाई। कोर्ट ने कहा कि नागरिकों के अधिकारों की रक्षा सर्वोपरि है, इस कानून का दुरुपयोग हो रहा है, इसकी पुष्टि अटॉर्नी जनरल ने भी अपने मंतव्य में साफ की है। और ऐसा पहली बार नहीं है, समय-समय पर इस तरह के आरोप लगते रहे हैं कि जो राजद्रोह कानून है उसकी आड़ में जो सत्ता है वो अपना खेल खेलती है, यानी कि इसका दुरुपयोग किया जाता है। तो राजद्रोह कानून को लेकर सुप्रीम कोर्ट ने तो अपना फैसला सुना दिया है, अब इस पूरे मामले को लेकर पुनर्विचार किया जाएगा और उसके बाद ये देखना दिलचस्प होगा कि क्या ये कानून अस्तित्व में रहेगा या फिर नहीं रहेगा। और अगर राजद्रोह कानून के तहत जो शर्तें होंगी, यानी कि शर्तों से मेरा मतलब ये है कि जो भी प्रावधान होंगे उसमें दोषी कौन होगा, किस तरह से, जैसे पहले आप अगर सरकार के खिलाफ में जो भी अगर आप कुछ कहते हैं, मौखिक रूप से कहते हैं, लिखित रूप से कहते हैं या फिर इशारों में कहते हैं, दृश्य रूप में कहते हैं, तो फिर राजद्रोह का केस जो है वो दर्ज कर लिया जाता था, राजद्रोह इसे माना जाता था। लेकिन अब आ, क्या कुछ नए प्रावधान इसमें होंगे ये देखने वाली बात होगी। साथ ही साथ देखना ये भी दिलचस्प होगा कि अब विपक्ष जो वक्त की मांग कर के बारे में सवाल पूछ रहा है कि आखिर इसमें कितना वक्त लगेगा, ये भी अपने आप में देखने वाली बात होगी। लेकिन आखिर राजद्रोह कानून है क्या, सबसे पहले आपको ये समझा देते हैं, ग्राफिक्स के जरिए आपको बताते हैं कि आखिर राजद्रोह कानून है क्या। सरकार के प्रति मौखिक मौखिक लिखित, सांकेतिक या दृश्य रूप से घृणा, अवमानना या उत्तेजना पैदा करना। राजद्रोह कानून को आसान शब्दों में हम आपको समझाने की कोशिश कर रहे हैं। गैर जमानती अपराध की श्रेणी में यह आता है, तीन साल से लेकर आजीवन कारावास तक की सजा का प्रावधान है। इसके अलावा इसमें जुर्माना भी लगाया जा सकता है। साथ ही साथ आरोपी व्यक्ति को सरकारी नौकरी करने से भी रोका जा सकता है। 1870 में भारतीय स्वतंत्रता संग्राम को कुचलने के लिए इस कानून को लागू किया गया था। ब्रिटिश सरकार उस वक्त देश में थी, ब्रिटिश राज था, जिसके बाद इसे लागू किया गया था। सरकारों पर कानून के गलत इस्तेमाल का आरोप भी लगता रहा है।
कि सरकार मनचाहे तरीके से इसका इस्तेमाल कर रही है। आजादी के बाद साल उन्नीस सौ इक्यावन में पहला केस दर्ज हुआ था, पहला मामला दर्ज हुआ था। वहीं अठारह सौ चौहत्तर में, माफ कीजिएगा, उन्नीस सौ चौहत्तर में इंदिरा गांधी की सरकार ने इसमें बदलाव किया था। पुलिस को बिना वारंट गिरफ्तारी करने का अधिकार मिल गया था। तो जो बदलाव किया था उसके बाद पुलिस की ताकत बढ़ गई थी, यानी कि बिना वारंट गिरफ्तारी का अधिकार मिल गया था सरकार के प्रति। मौखिक, लिखित या दृश्य रूप से अगर आप कुछ कहते हैं, उत्तेजना पैदा करते हैं तो केस दर्ज हो सकता है। साल 2016 में तिहत्तर लोगों को हिरासत में लिया गया था, केवल तैंतीस फीसदी पर ही आरोप साबित हुआ था। जो वजहें हैं वो हम आपको बता रहे हैं कि आंकड़े राजद्रोह कानून पर क्या कह रहे हैं। साल 2017 में 228 लोगों को हिरासत में लिया गया, लेकिन आरोप सिर्फ सोलह दशमलव सात फीसदी पर ही साबित हुआ था। यह भी एक वजह रही है, यानी कि जितने लोगों को हिरासत में लिया गया उसके आधे पर भी आरोप सिद्ध नहीं हो सका था। साल 2018 के आंकड़े भी यही कहानी कह रहे हैं। छप्पन लोगों को हिरासत में लिया गया, लेकिन पंद्रह दशमलव चार फीसदी पर ही आरोप साबित हुआ था। इसके अलावा साल 2019 के अगर आंकड़ों की बात करें तो साल 2019 में निन्यानवे लोगों को हिरासत में लिया गया था, लेकिन आरोप सिर्फ तीन दशमलव तीन फीसद पर ही साबित हुआ था। यानी कि जो लोगों के अधिकार हैं उसको लेकर के सवाल उठ रहे थे। साल 2020 में 44 लोगों को हिरासत में लिया गया, लेकिन आरोप तैंतीस दशमलव तीन फीसद पर ही साबित हुआ। तो ये वो आंकड़े हैं जो पूरी कहानी को खुद ब खुद बयां कर रहे हैं, यानी कि आरोप साबित नहीं हुए। आपने 2020 के आंकड़ों को आप देखिए, 44 लोगों को हिरासत में लिया, लेकिन उसमें से अगर 16 भी, 16 पर भी आरोप साबित नहीं होगा, और जो राजद्रोह कानून है वो इतना कड़ा कानून है, गैर जमानती, इसमें आपकी जमानत नहीं हो सकती है, तो फिर आप खुद ब खुद समझ सकते हैं कि लोगों के अधिकारों की बात जब आती है तो फिर कहीं ना कहीं सुप्रीम कोर्ट ने इसको लेकर के सवाल पूछे थे, सख्त लहजे में सवाल पूछे थे, जिसके बाद केंद्र ने भी बदलाव का मन बनाया और अब बदलाव को लेकर के तैयारियां जरूर शुरू हो चुकी हैं। सुप्रीम कोर्ट ने भी अब रोक लगा दी है पूरे मामले को लेकर के। तो कुल मिलाकर यहां पर यह समझने वाली बात है कि किस तरह से पूरी प्रक्रिया अब आगे बढ़ती हुई नजर आ रही है, यानी कि बदलाव की दिशा में ये कानून बढ़ते हुए नजर आ रहा है। राजद्रोह कानून की संवैधानिक वैधता को लेकर सुप्रीम कोर्ट में यह सुनवाई हुई थी। सुप्रीम कोर्ट ने पिछले साल ही सरकार से यह पूछा था कि आजादी के 75 साल, साल बाद भी इस कानून की जरूरत क्यों है, आखिर ऐसी क्या बात है जो अभी भी इस कानून की जरूरत पड़ रही है। ये सुप्रीम कोर्ट ने सवाल पूछा था।
तो राजद्रोह कानून की संवैधानिक वैधता को लेकर यह सुनवाई हुई थी कि आखिर अब इसकी जरूरत क्यों पड़ रही है, ये सुप्रीम कोर्ट ने पूछा था। पिछले साल जुलाई में भी सुप्रीम कोर्ट ने अहम टिप्पणी की थी। तब chief justice N V Ramana ने पूछा था कि आजादी के 75 साल बाद भी इस कानून की जरूरत क्यों है। उस वक्त सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि यह एक औपनिवेशिक कानून है, ये स्वतंत्रता आंदोलन को दबाने के लिए था। इसी कानून का इस्तेमाल महात्मा गांधी और बाल गंगाधर के खिलाफ भी किया गया था। क्या आजादी के 75 साल बाद भी इसकी जरूरत है? तब सीजेआई रमणा ने कहा था कि सरकार कई सारे पुराने कानूनों को निरस्त कर रही है, तो फिर धारा 124 ए को निरस्त करने पर विचार क्यों नहीं कर रही है? इस पर अटॉर्नी जनरल के के वेणुगोपाल ने कहा था कि कानून को निरस्त करने की जरूरत नहीं है और गाइडलाइन बनाई जानी चाहिए ताकि इसका कानूनी मकसद पूरा हो सके। अक्सर देश में देशद्रोह या राजद्रोह की धारा के इस्तेमाल को लेकर सवाल उठते रहे हैं। पिछले साल ही सुप्रीम कोर्ट ने यह भी कहा था कि इस धारा का इस्तेमाल व्यक्तियों और पार्टियों के कामकाज के लिए भी गंभीर खतरा है। लेकिन आखिर धारा 124 से कहती क्या है वो आपको बता देते हैं। अगर कोई व्यक्ति बोलकर या लिखकर या फिर इशारों से या फिर चिन्हों के जरिए या किसी और तरीके से घृणा या अवमानना या उत्तेजित करने की कोशिश करता है या असंतोष को भड़काने की कोशिश करता है तो वो राजद्रोह का आरोपी है, वो एक गैर जमानती अपराध कर रहा है और इसमें दोषी पाए जाने पर तीन साल की कैद से लेकर आजीवन कारावास तक की सजा का प्रावधान है। साथ ही जुर्माना भी लगाया जा सकता है। अक्सर राजद्रोह और देशद्रोह को एक ही मान लिया जाता है, लेकिन जब सरकार की मानहानि या अवमानना होती है तो उसे राजद्रोह कहा जाता है और जब देश की मानहानि या अवमानना होती है तो उसे देशद्रोह कहा जाता है। अंग्रेजी में इसे सेडिशन कहते हैं। दोनों ही मामलों में धारा 124 ए का ही इस्तेमाल होता है। इस कानून का इतिहास क्या है वो भी आपको बता देते हैं। सबसे पहले यह कानून इंग्लैंड में आया था। सत्रहवीं सदी में जब इंग्लैंड में वहां की सरकार और साम्राज्य के खिलाफ आवाजें उठ रही थी तो अपनी सत्ता को बचाने के लिए राजद्रोह का कानून लाया गया और वहीं से अंग्रेज इस कानून को भारत में लेकर आए थे। भारत में ब्रिटेन के कब्जा करने के बाद थॉमस, माफ कीजिएगा, थॉमस मैकाले को इंडियन पीनल कोड यानी कि आईपीसी का ड्राफ्ट तैयार करने की जिम्मेदारी मिली थी। 1860 में आईपीसी को लागू भी किया गया, लेकिन उस वक्त इसमें देशद्रोह कानून शामिल नहीं था। बाद में जब अंग्रेजों को लगा कि भारतीय क्रांतिकारियों को शांत करने का कोई और उपाय नहीं बचा है। आखिर जो स्वतंत्रता संग्राम की आवाज बुलंद हो रही है, जो देश को आजाद कराने के लिए आंदोलन हो रहे हैं, इसमें इनकी आवाज को कैसे दबाया जाए, इस आंदोलन को कैसे कुचला जाए, तो फिर अंग्रेज इस राजद्रोह कानून को लेकर के आए थे और फिर आईपीसी में संशोधन किया गया, 124 ए को उसमें जोड़ा गया और 1870 में ये कानून बना, जिसके बाद राजद्रोह के तहत मुकदमे दर्ज किए जाने लगे। यानी कि कोई भी उस वक्त जो अंग्रेजी हुकूमत के खिलाफ आवाज बुलंद करता था उसके खिलाफ राजद्रोह के तहत केस दर्ज किया जाता था। उसके बाद जिस तरह से इसमें हमने बताया कि किस तरह से सजा का प्रावधान है, गैर जमानती यह अपराध है, तो उसके बाद उस पर पूरी कानूनी प्रक्रिया के तहत कार्रवाई की जाती थी। इसका इस्तेमाल महात्मा गांधी, भगत सिंह और बाल गंगाधर तिलक जैसे स्वतंत्रता सेनानियों के खिलाफ भी हुआ। महात्मा गांधी को जब इस धारा के तहत गिरफ्तार किया गया था तब उन्होंने कहा था कि स्वतंत्रता आंदोलन को कमजोर करने के लिए जो कानून बनाए हैं उनमें यह सबसे हास्यास्पद हास्यास्पद और डरावना है। अगर किसी को सरकार की किसी बात से परेशानी है तो उसके पास इसे व्यक्त करने की आजादी होनी चाहिए। उसे ये आजादी तब तक होनी चाहिए जब तक वो अपनी किसी बात से नफरत या हिंसा नहीं भड़काता है। यानी कि आप अगर सरकार की किसी काम से असंतुष्ट हैं, नाराज हैं, तो फिर आप अपनी बात रख सकते हैं, लेकिन आपको यह सुनिश्चित करना होगा कि जो बात आप कर रहे हैं उस बात से कहीं द्वेष भावना तो पैदा नहीं हो रही है, उस बात से कहीं हिंसा तो नहीं भड़केगी, उस बात से कहीं जो आवाज आप बुलंद करने की कोशिश कर रहे हैं वो कहीं उसका गलत इंपैक्ट तो नहीं पड़ेगा। इन बातों का आपको ध्यान रखना पड़ेगा। ये उस वक्त महात्मा गांधी ने भी कहा था। और अब उसके बाद इस कानून में ऐसा नहीं है कि बदलाव देखने को नहीं मिला। उन इंदिरा गांधी की सरकार उन्नीस सौ सैंतालीस में जब देश को आजादी मिली थी तो उसके बाद उन्नीस सौ चौहत्तर में इंदिरा गांधी की सरकार ने इसमें बदलाव भी किया था, लेकिन उससे पहले उन्नीस सौ इक्यावन में जवाहरलाल नेहरू की सरकार ने अनुच्छेद उन्नीस वन ए के तहत जो बोलने की आजादी थी उसको सीमित करने के लिए संविधान संशोधन लाया, जिसमें अधिकार दिया गया कि बोलने की आजादी पर तर्कपूर्ण प्रतिबंध लगाया जा सकता है। उसके बाद उन्नीस सौ चौहत्तर में इंदिरा गांधी की जब सरकार आई तो इस कानून में बड़ा बदलाव हुआ। इंदिरा गांधी की सरकार में ये जो कानून था उसको देशद्रोह को संज्ञेय अपराध उसमें बना दिया गया था। यानी कि इस कानून के तहत पुलिस को अगर किसी पर शक है तो वारंट की जरूरत नहीं पड़ेगी, वारंट की जरूरत नहीं है, सीधे गिरफ्तारी का अधिकार दे दिया गया था। जब अदालतों ने इस पर सब, कानून पर सवाल उठाए, वो कब कब हुआ वो भी बता देते हैं। आजादी के बाद उन्नीस सौ इक्यावन में तारा सिंह गोपीचंद मामले में पहली बार किसी अदालत ने इस कानून पर सवाल उठाए, तब पंजाब हाईकोर्ट ने धारा 124 ए को भाषण और अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता पर प्रतिबंध माना था। तो इसके खिलाफ आवाजें भी उठती रही हैं, लेकिन बदलाव की जो जरूरत है क्या वो अब पूरी होगी? अब पुनर्विचार इस पूरे मामले को लेकर के किया जा रहा है। फिलहाल रोक भी लगा दी गई है, जिसे एक बड़ा कदम इस पूरे मामले में माना जा रहा है। सरकारें लोगों पर देशद्रोह या राजद्रोह का केस दर्ज तो कर लेती हैं, लेकिन उनमें से ज्यादातर के खिलाफ आरोप साबित नहीं हो पा रहा है। ये आंकड़ों में भी हमने आपको दिखाया कि किस तरह से कितने ज्यादा केस तो दर्ज हो रहे हैं, लेकिन आरोप साबित नहीं हो पा रहा है। और सबसे बड़ा सवाल ये कि जब लोग छूट रहे हैं तो फिर तो जो मुकदमे दर्ज किए जा रहे हैं वो गलत हैं। ये भी अपने आप में बड़ा सवाल निकलकर सामने आ रहा है। 2016 से 2020 के बीच के जो हमने आपको आंकड़े दिखाए, पांच सालों में देशद्रोह के कुल 322 मामले दर्ज हुए थे। इनमें 422 लोगों को गिरफ्तार किया गया, माफ कीजिएगा 322 मामले दर्ज हुए थे, 422 को गिरफ्तार किया गया, लेकिन सिर्फ 12 लोगों पर ही देशद्रोह का आरोप साबित हो सका और उन्हें सजा दी गई। 422 लोग गिरफ्तार होते हैं, आरोप साबित कितनों पर होता है? सिर्फ 12 लोगों पर। 410 लोगों को मतलब इस दौरान ऐसे कानून का सामना करना पड़ा जिसमें उनकी जमानत तक नहीं हो सकती है। तो आप खुद ब खुद सोचिए कि इसमें बदलाव की जरूरत क्यों नहीं थी। आरोप समय समय पर लगता रहा है कि सरकारें इस कानून की आड़ में सियासी फायदा उठाने की कोशिश करती रही हैं। इस तरह के आरोप भी लगते रहे हैं और जब इस तरह से ये मामला सामने आता है तो फिर कहीं ना कहीं सवाल सिस्टम पर भी खड़ा होता है। और अब जिस तरह से ये बदलाव की शुरुआत एक तरह से हम कह सकते हैं कि देखने को मिल रही है, तो अब ये उम्मीद जताई जा रही है कि ये बदलाव जो होगा वो अच्छे के लिए होगा। ये बदलाव जो है वो आने वाले दिनों में जिस तरह से हम देख रहे थे कि फेक केसेस इसमें सामने आ रहे थे, वो कहीं ना कहीं इसमें देखने को नहीं मिलेंगे, जो सबसे बड़ी राहत की बात देखने को मिलेगी। अब सुप्रीम कोर्ट पूरे मामले को लेकर के सख्त जरूर नजर आ रहा है, लेकिन सवाल यहां पर पूरा अभिव्यक्ति का है, लोगों के अधिकारों का है और उम्मीद करेंगे कि जो बदलाव होंगे वो सुखद देखने को मिलेंगे।
तो अब बदलाव की दिशा में एक कदम सरकार आगे बढ़ाती हुई नजर आ रही है। सुप्रीम कोर्ट को सख्त लहजा जरूर अपनाना पड़ा और उसके बाद सुप्रीम कोर्ट के सख्त लहजे के बाद सरकार भी अब बदलाव की तैयारियां करती हुई दिख रही है। सुप्रीम कोर्ट ने इस पर रोक भी लगा दी है। लेकिन सबसे बड़ा सवाल ये कि जिस तरह से राजद्रोह के मामले को मामले हमने आपको दिखाए, आंकड़ों में भी दिखाया कि आधे से ज्यादा 422 में से 410 लोग ऐसे थे जिन पर आरोप ही साबित नहीं हो सका। तो ऐसे में आने वाले दिनों में जब इसमें बदलाव किया जाएगा तो फिर क्या इसे पूरी तरह से खत्म करने की तैयारी है, या फिर अगर पूरी तरह से आप खत्म इसे करते हैं तो फिर सरकार के खिलाफ जो लोग बोल रहे हैं या फिर घृणा फैला रहे हैं या फिर वो इस तरह से अपनी बात को रख रहे हैं जिससे हिंसा उत्पन्न हो सकती है, हिंसा पैदा हो सकती है, तो फिर कहीं ना कहीं इस पर भी विचार करने की जरूरत है। पुनर्विचार जरूर इस पूरे कानून को लेकर के किया जा रहा है और उम्मीद यही की जा रही है कि जब अब ये कानून सामने आएगा तो इसमें बदलाव देखने को मिलेंगे और वो बदलाव क्या होंगे उस पर भी नजरें लगातार बनी रहेंगी। खासतौर पर अभी अगर मौजूदा स्थिति की बात करें तो मौजूदा स्थिति ये है कि सुप्रीम कोर्ट ने रोक लगा दी है और जो आरोपी भले ही ये गैर जमानती अपराध की श्रेणी में रहा हो, लेकिन अभी जो आरोपी देशद्रोह के आरोप में जेल में बंद हैं वो जमानत के लिए याचिका दाखिल कर सकेंगे। कई सारे केसेस भी हैं देश में जो जिन पर राजद्रोह का मुकदमा दर्ज है। अब हाल ही का अगर आप मामला लेंगे तो महाराष्ट्र की सियासत में निर्दलीय सांसद नवनीत राणा का मामला भी वो जहन में आता है, उन पर भी राजद्रोह का ही मुकदमा दर्ज किया गया था। तो ऐसे कई सारे केसेस हैं। देखना दिलचस्प होगा कि इस कानून में अब आगे क्या कुछ बदलाव देखने को मिलते हैं। और सबसे बड़ा सवाल जो जस का तस बना हुआ था वो ये कि जो कानून इतना पुराना था, जिन अंग्रेजों ने ये कानून लागू किया था, जब वो अंग्रेज देश छोड़कर चले गए तो फिर आखिर इस कानून को रोक लगाने में, इस कानून पर रोक लगाने में या फिर इसमें बदलाव करने में इतना वक्त क्यों लग रहा है? क्योंकि एक सौ बावन साल का वक्त छोटा वक्त नहीं होता है। उम्मीद करेंगे कि जो बदलाव की शुरुआत देखने को मिली है वो अमल उस पर भी होता हुआ नजर आएगा और फिर ये बदलाव एक अच्छा संदेश लेकर के देश के लिए आएगा और देश आगे विकास के पथ पर यूं ही बढ़ता रहेगा। फिलहाल के लिए इस खास पेशकश में इतना ही। देश दुनिया की तमाम अहम खबरों के लिए बने रहिए AB Star News के साथ, क्योंकि यहां पर खबरों का सिलसिला कभी नहीं थमता।